धात रोग, शीघ्रपतन, स्वप्न दोष, वीर्य की मात्रा कम, पतलापन, पेशाब या लैट्रिन के दौरान चिपचिपापन आना। नमस्कार दोस्तों, आज बात करेंगे धात रोग के लक्षण, कारण, निवारण के बारे में। तो शुरू करते हैं लक्षण से। पेशाब या लैट्रिन के दौरान चिपचिपापन आना, बात करने के मात्र से ही धातु का निकलना या वीडियो देखने के मात्र से ही कपड़े भीग जाना, कमजोरी, बेचैनी, भूख न लगना, घबराहट, पसीना आना, कमर दर्द, काम में मन न लगना, पढ़ाई में मन न लगना, याददाश्त में भी कमजोरी। कारण क्या है? कब्ज ज़्यादा दिन तक बने रहना या ज़्यादा समय तक सेक्स के बारे में सोचना, हस्तमैथुन या मास्टरबेशन करना, लगातार बात करना या पॉर्न वीडियो ज़्यादा देखना। निवारण क्या है? कब्ज न बनने दें, बातें कम करें, वीडियो कम देखें, हस्तमैथुन कम करें और गंदे गाने, गंदे चित्र, इन सबसे दूर रहें मित्र। दोस्तों, इसका इलाज तो संभवतः यदि आपको इसमें से ज़्यादा दिक्कत हो रही तो अपने नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क करें, अन्यथा जो कंदमूल होते हैं, ज़मीन के नीचे जो पाए जाने वाले फल फ्रूट होते हैं, उनमें ये क्षमता होती है कि इसको आसानी से अपने घरेलू नुस्खे से ख़त्म कर सकते हैं। जैसे अश्वगंधा हुआ, मूसली हुआ, सतावर हुआ, शकरकंदी हुआ, ये सब बहुत फ़ायदेमंद है इन चीज़ों में। और धातु रोग के कारण ही धीरे धीरे स्वप्न दोष, शीघ्रपतन, वीर्य की मात्रा कम या पतलापन वीर्य का, ये सब लीड ले लेता है, धीरे धीरे बन जाता है। तो दोस्तों, आप लोग इस पर ध्यान दें। यदि आप डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहते हैं तो आप लोग कमेंट करेंगे, नंबर मिल जाएगा, जिससे आप कंसल्टेशन फ़ीस पे करके अपना ट्रीटमेंट ले सकते।